हेलो दोस्तों, मैं अक्षय स्वागत करता हूँ आप सबके अपने यूट्यूब चैनल Learning Guru पे। तो आज के इस वीडियो का टॉपिक है मांग में परिवर्तन। देखिए, मांग से रिलेटेड दो बातें बहुत ही या दो कॉन्सेप्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। एक होता है मांग में वृद्धि और एक होता है मांग की मात्रा में, मतलब मांग में विस्तार या मांग में संकुचन। ये दो वर्ड एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो आज हम जो बात करने वाले हैं वो है change in demand, मतलब मांग की, मांग में परिवर्तन, मतलब मांग में वृद्धि और कमी। हम बात करें मांग और वृद्धि और मांग में कमी की। एक और कॉन्सेप्ट आता है मांग में विस्तार और मांग में संकुचन। ये वाला जो टॉपिक है हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। तो इस वीडियो में देखेंगे कि एक्चुअली होता क्या है मांग में परिवर्तन। तो जब भी हम मांग में परिवर्तन से आशय होता है कि मांग में क्या होना, कमी या वृद्धि होना। मांग में वृद्धि या कमी अनेक कारणों से होती है, जैसे कि उपभोक्ता की आय, रुचि, जनसंख्या, विज्ञापन, व्यापार चक्र आदि। जो मांग कम ज़्यादा होती है, मांग को प्रभावित करने वाले जो घटक होते हैं, जैसे कि हमने पहले पढ़ चुके हैं, कीमत, उपभोक्ता की आय, रुचि, जनसंख्या, विज्ञापन आदि, इन सब चीज़ों का क्या होता है, कीमत मांग के ऊपर प्रभाव पड़ता है। मांग को प्रभावित करने वाले घटक है, जैसे कि मैंने अपने लास्ट वीडियो में आपको बताया। अगर आपने वो नहीं देखे होंगे तो आप देख सकते हो उससे, तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो अगर कीमत को छोड़कर, कीमत को छोड़कर अन्य शेष घटकों या तत्वों के कारण मांग में जो प्रभाव पड़ता है उसे मांग में परिवर्तन कहा जाता है। मतलब या कीमत नहीं बदलने वाली, या क्या नहीं बदलने वाली, कीमत नहीं बदलने वाली, बल्कि जो अन्य घटक होंगे उनमें क्या होगा, चेंज आएगा, बदलाव आएगा। तो उसी को हम बोलेंगे जो मांग में बदलाव आता है वो कहलाता है मांग में परिवर्तन। एक सिंपल भाषा में आपको बताऊं तो अगर कीमत स्थिर है लेकिन जो अन्य घटक है उनमें परिवर्तन आता है। अन्य घटक मतलब जो मांग को प्रभावित करने वाले अन्य घटक, जैसे उपभोक्ता की आय, रुचि, जनसंख्या, विज्ञापन, ये जो लिखे वो, इनमें परिवर्तन आने की वजह से मांग में जो कमी और ज़्यादा होता है उसी को हम बोलते हैं मांग में परिवर्तन होना। तो दोनों कॉन्सेप्ट को सीखते हैं हम। तो पहला कॉन्सेप्ट है इसमें मांग में वृद्धि। तो मांग में वृद्धि से तात्पर्य उस स्थिति से होता है जब कीमत को छोड़ के अन्य तत्वों या घटकों के परिवर्तन की मात्रा मंगाई जाती है, फिर अधिक कीमत पर वस्तुओं की मांग पहले जितनी रहती है। देखिए बात क्या है यहाँ पे, ये जो बोला गया है यहाँ इन्होंने बोलने की ये कोशिश की गई कि कीमत को छोड़कर, कीमत मतलब स्थिर रहेंगी और अन्य बातों की वजह से अगर वस्तु की मांग बढ़ जाती है, वस्तुओं की मांग बढ़ जाती है तो उसे कहा जाता है मांग में वृद्धि होना। कीमत स्थिर है लेकिन अन्य बातों की वजह से मांग बढ़ रही है तो वो कहलाती है मांग में वृद्धि कहलाती है। जैसे कि यहाँ पे इन्होंने यहाँ लिखा भी है, मांग में वृद्धि होने पर जो मांग रेखा होती है या मांग वक्र होता है वो दाईं ओर खिसकता है। कहाँ खिसकता है? दाईं ओर खिसकता है। आपको मैं डायग्राम समझा के देने वाला हूँ, पर आप याद रखेंगे कि किस ओर खिसकता है वो, मतलब खिसक जाता है तो दाईं ओर खिसकता है। अर्थात मांग में वृद्धि होने से नया वक्र पुराने वक्र के ऊपर दिखाई देता है। जैसे कि ये पुराना वक्र था, ये इसके ऊपर दिख रहा है, ये नया वक्र इस तरीके से दिखाई देता है। अभी हम बात करेंगे इसके बारे में। तो जैसे रेखा चित्र में मांग में वृद्धि को दर्शाया गया है, पुराना जो वक्र है वो है हमारा डी डी, ये देखिए डी डी पुराना वक्र है हमारा, जहाँ पे ओ पी जो ये है हमारी ओ और ये हमारी पी, और इसकी मांग जो है, इसकी मांग है ओ आर। जब ओ पी होती है तब मांग क्या होती है, ओ आर होती है। तो ये देखिए ये ओ आर, ये ओ और ये आर होती है। अब वस्तु की कीमत पूर्ववत अर्थात ओ पी ही रहती है, मतलब कीमत अभी भी ओ पी ही है, ये देखिए ओ पी ही है, परंतु मांग को प्रभावित करने वाले तत्वों में परिवर्तन हुआ और ओ पी पर कीमत जो ओ आर थी वो अपेक्षा ओ आर वन हो गई। मतलब कीमत वही है लेकिन किसी और घटक की वजह से जो ओ आर जो मांग थी वो क्या बन गई हमारी, ओ आर वन बन गई, मतलब ये बढ़ गई, ये क्या हो गई, बढ़ गई। तो ये चीज मात्रा मंगाई जाती है, अर्थात वो आर आर वन की वृद्धि है, आर आर वन की वृद्धि, ये जो थोड़ी सी बीच की गैप है इसे वृद्धि कहते हैं और इसी वृद्धि को हम बोलते हैं मांग में वृद्धि कहलाती है। जो बढ़ा ना इसी को हम क्या बुलाते हैं, मांग में वृद्धि कहलाती है। यह वृद्धि नए वक्र डी डी वन में दिखाई देती है। देखिए ये जो नई वृद्धि है वो ये डी वन डी वन में दिखाई दे रही है, ये इतना गैप जो हुआ है ये इसका इफेक्ट यहाँ पे आया है। तो इस प्रकार कीमत के बढ़ने पर ओ से ओपी होने पर मांग उतनी ही यानी ओ आर ही रहती है। जैसे कि कीमत अगर बढ़ी, ये ओ आर हुई, ओ आर पी वन से पी ओ पी से ओ पी वन हुई, तब भी हमारी जो कीमत मांग है वो हमारी क्या रही, ओ आर ही रही, क्या रही, ओ आर ही रही। तो ये ऐसे रहती है। फिर नए वक्र डी वन डी वन द्वारा दिखाया गया है जो मांग में वृद्धि कहलाता है। ज्ञात रहे कि मांग में वृद्धि हमेशा पहले से ऊंचे मांग वक्र द्वारा दर्शाई जाती है। जो वृद्धि होती है एज ऑब्वियस वृद्धि होंगी मतलब ऊपर की ओर होंगी, इसलिए डी वन जो पुराना वक्र था इसके ऊपर ही हमारा नया वक्र बनेगा। देखिए बात बहुत सिंपल सी है। एक बात याद रखिए कि मांग वृद्धि में क्या होता है, तो मांग वृद्धि में जो पुराना वक्र होता है उसके ऊपर वक्र बन जाता है, जो यहाँ पे मैंने आपको समझा है। उम्मीद करता हूँ कि समझ गई होंगी आपको बात। दूसरी चीज होती है मांग में कमी। क्या होती है तो मांग में कमी? तो कीमत को छोड़कर अन्य घटकों में कुछ परिवर्तन होता है जिसके फलस्वरूप मांग में क्या आ जाती है, कमी आ जाती है। तो उसे हम बोलते हैं मांग में कमी आना। मतलब यहाँ पे एक फैक्टर सेम रहता है, कांस्टेंट रहता है, वो होता है कीमत। कीमत में परिवर्तन नहीं आएगा। तो हमने वहाँ बोले थे कि वो कौन से और खिसकता है, ये वर्ड याद रखिए। मांग में वृद्धि होने पर जो वक्र होता है वो दाईं ओर खिसकता है। तो जब मांग में कमी होती है तो वही वक्र किस ओर खिसकेगा, बाईं ओर खिसकेगा। ठीक है, मतलब ये पुराने वक्र से नीचे होता है। जैसे वो वक्र ऊपर की ओर बना था तो ये नया वक्र ऊपर की ओर था, पर यहाँ पे जो वक्र होता है वो नीचे की ओर होता है, तभी तो मांग में कमी कहलाएँगी ना। तो वही चीज़ यहाँ पे बताई गई है। एक बार फिर से देखते हैं, जैसे रेखा चित्र में कमी को दिखाया गया है। जैसे ये जो डी वन, ये डी डी है, जो पुराना वक्र है, जैसे कि पहले ओ पी वन पर वस्तु की जो मांग थी वो कितनी थी हमारी, ओ आर थी। जब ओ, ओ पी वन थी मांग तब हमारी वस्तु की, सॉरी ओ पी हमारी जब कीमत थी तब हमारी ओ आर हमारी मांग थी। तो ये चीज़ यहाँ लिखी गई है। परंतु जब ओ पी वन पर कीमत अब ओ आर की अपेक्षा ओ आर वन हो गई, जब ये जो मांग हो गई, मांग में थोड़ा सा चेंज हो गया कि ओ आर पहले थी तो अभी वो क्या बन गई, ओ आर वन बन गई, यानी जो आर और आर वन था उसकी कमी है। मतलब पहले यहाँ आर तक थी मांग, लेकिन अभी क्या बन गई, आर वन बन गई। इसी चीज़ को, इसी डिफरेंस को एक नए वक्र से दिखाया जाता है, इसी को हम कहते हैं मांग में कमी आना। ये जो दिखा ये पुराना वक्र था हमारा, ये मैंने जब हमारी ओ पी वन मांग कीमत थी तब हमारी मांग ओ आर थी, तो हमने इसको ऐसे जोड़ दिए ये। उसके बाद हमारी जो नई कीमत थी पुरानी ओ पी ये ऐसे थी और इसे हमने ओ आर वन हो गई है, ये ओ आर वन हो गई तो हमने इसको जोड़ दिए। तो ऐसे हमने ये जब जोड़ देते हैं इन चीज़ों को सेम दिखाते हैं, जैसे ओ पी को ओ आर के साथ मैंने जोड़ दिया तो देखिए तो ये क्या बना, एक और वक्र बना। तो इसमें जो ये वक्र बना नया डी वन, डी वन, तो ये क्या कहलाती है, मांग में कमी कहलाती है। तो ये कॉन्सेप्ट था जो मैंने आपको इस वीडियो में बताया और इसका एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पे बताया गया है। आई होप सो आपको चीज़ें समझ गई होंगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, अगर अपने मन में कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए, मैं उस डाउट को सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। सो, इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर दोस्तों, बाय बाय।